नमस्कार मैं सुलिता शेखावत मेरी कीचन में आपका स्वागत है। आज मैं मिल्क पाउडर और पनीर की बरफी बनाऊंगी जो कि एक बार की मिठाई है। यह मिठाई खाने में बहुत ही स्वादिश्ट होती है। आप इस उकवास में भी खा सकते हैं। इस मिठाई को आप किसी भी तेवार पर या फिर जब आपका मन मिठा खाने का हो आप इस मिठाई को बना सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इसे कैसे बनाते हैं और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजी मिल्क पाउडर लिया हमने 500 ग्राम शक्कर लिया हमने PCOE 100 ग्राम हमने पनीर लिया है 25 ग्राम के आसपास हमने गी लिया है और दूद भी से माप में लिया है बादाम लिये हैं और काजु लिये बर्फी जमाने के लिए हम एक कंटेनर लेंगे और उसके अंदर हम गी लगाएंगे गी को हम 4 तरफ अच्छे से लगा देंगे ताकि आमारे पीस अच्छे से निकलाएं गी को अमने कंटेनर के अंदर अच्छे से लगा दिया है अब हम इसको एक साइड रखतेंगे गैस ओन करके अब हम कड़ाई को गरम करेंगे और उसके अंदर गी डाल देंगे गी डालते ही थोड़ा सा गी गरम होते ही, अब 에नum के अंधर gilt डालेंगें यह देखिए गी गरम हो चुका है, आब अम इसके अंदर दू़ डाल देंगे दूद डालने के बाद इसके अंदर Infinite Powder डालेंगे और मिल्क पाउडर डाल कर हम इसको एक से दो मिनिट तक बारिक गैस पर चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे इसको हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे ताकि ये कडाई में चिपके नहीं गैस का फ्लेम हम कम रखेंगे जब पेश्ट भून जाएगा तो इसमें गी अलग से दिखाई देने लगेगा तब हम इसके अंदर शक्कर पाउडर डाल देंगे पेश्ट भून चुका है अमारा गी अलग हो गया है अब हम इसके अंदर शक्कर पाउडर डाल रहे हैं ये देखी सक्कर पाउडर भी डाल दिया है, अब हम इसको अच्छे से मिलाएंगे, जैसे जैसे सक्कर पिंग लेगी, इसके अंदर पेश्ट पतला हो जाएगा, तो हम उसको लगातार चलाते वे गाडा कर लेंगे, सक्कर भी अच्छे से मिक्स हो गई है, अब हम इसके अंद पनीर डालने के बाद इसको हम लगातार चलाते हुए गाडा कर लेंगे पनीर डालने के बाद इसको गाडा होने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा ये एक से दो मिनिट के अंदर ही गाडा हो जाएगा दो मिनिट हो चुके हैं ये देखिया हमारा पेष्ट एकडम गाडा हो पेश्ट काजू बादम तोड लिया और ये तोड नो हम ने सदू है और सब्सक्राइड गारण दिया अर ओफ और लेंगे आब पद्रा बिस मिनिट के लिए सेट ओने के लिए फ्रीज मेर अधलेंगे तीस मिनिट हो चुके हैं यह देखिए अमारी बरफी अच्छे से से शेट हो गई है अब एक चाकू लेंगे और उससे इसके पीस कट करेंगे यह देखिए अमने पूरे पीस अच्छे से कट कर दिये है अब अम इसको निकालने से पहले एक बार कंटेनर को थोड़ा गैस पर रखकर गरम कर लेंगे जिससे अमारे पीस आसानी से निकलाए यह देखिए इसका पूरा पीस आसानी से निकलाया है ऐसे ही अम बाकी के पीस भी निकाल लेंगे और प्लेट को गार्निस करेंगे यह बर फिखाने में बहुती टेस्टी लगती है और इसको आप उपवास में भी खा सकते हैं तो आप भी इसे ट्राई कीजिए और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद